नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आप सभी इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से आने वाली जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक के हजारों पदों पर नई भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं तो आप सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे एस एस महादेवा जी, जो कि जीडीएस के महासचिव हैं, उनके द्वारा जारी किए गए दो नए नोटिफिकेशन के बारे में। इसके अलावा आपको पता होगा सात जून से आपकी नई भर्तियां स्टार्ट होने वाली हैं, उसको लेकर आप लोगों के मन में बहुत सारे डाउट हैं और उस वैकेंसी को लेकर बहुत सारे नए अपडेट आ चुके हैं। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कौन सी वैकेंसियां हैं, क्या एक्चुअल डेट होने वाली है, कौन-कौन उसके लिए आवेदन कर पाएगा, क्या जीडीएस की वैकेंसी इसी महीने में आने के चांसेस हैं, क्योंकि आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट किए हैं क्या मई के महीने में आपके नोटिफिकेशन देखने को मिल सकते हैं। कंप्लीट डिस्कशन करेंगे, आपके मन में जितने भी डाउट होंगे क्लियर करेंगे। अगर आप टेंथ पास हैं और जीडीएस की वैकेंसियों का इंतजार करते हैं तो आप सभी के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आखिरी तक देखिएगा और बताई गई सारी बातें सुनिएगा ताकि आपके मन से सारे डाउट क्लियर हो सके। और आगे चल के जब वैकेंसी आएगी तब आपको समय पर आवेदन करना है, कैसे और कहां से आवेदन करने पर आपको, आ, फर्स्ट टाइम में ही मेरिट के अंदर नाम देखने को मिलेगा, इसके बारे में भी आपको जानकारी इसी चैनल पर मिलेगी। उसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। मैं सभी नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आपके सामने ओपन करूंगा ताकि सारी चीज़ें मैं समझा सकूं और आपके मन में जो भी डाउट हो वो क्लियर हो सके। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखें ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक, ये तेईस चार दो हज़ार चौबीस के दिन नोटिफिकेशन जारी किया गया। जीडीएस से रिलेटेड ही है, वैकेंसी से रिलेटेड नहीं है, लेकिन जो जीडीएस के पोस्ट पे काम कर रहे हैं या इन फ्यूचर जीडीएस के पदों पर ज्वाइन करके काम करेंगे उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एस एस महादेवा जी के द्वारा जारी किया गया नोटिफिकेशन, इसको ओपन करेंगे। जीडीएस की भर्ती को लेकर क्या अपडेट है उसके बारे में आपको बताएंगे। नया नोटिस जारी हुआ है, कई सारे नोटिस हैं। टेंथ पास वैकेंसी होती है, जिसको जीडीएस के बारे में जानकारी नहीं है बता दें, ग्रामीण डाक सेवक के अंतर्गत तीन तरह की पोस्ट होती है। एक तो एबीपीएम यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, एक आ, असिस्टेंट सॉरी एक बीपीएम यानी ब्रांच पोस्ट मास्टर और एक डाक सेवक। एक नई पोस्ट इंट्रोड्यूस हो रही है, हालांकि पोस्ट पुरानी है लेकिन इस बार उसको डाक सेवक की जगह ऐड किया जाएगा, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। चालीस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसियाँ इस बार आपको देखने को मिलेंगी। तीस हज़ार तक की सैलरी आपको इन पदों पर देखने को मिलती है। और सबसे इंपॉर्टेंट आगे जो हम डिस्कस करेंगे, अगर आप जीडीएस के पदों पर सिलेक्शन पाते हैं तो आपको आगे चल के कौन-कौन से बेनिफिट होते हैं, कौन सी पोस्ट के लिए आप मूव कर सकते हैं, यानी जीडीएस से प्रमोशन पाकर आप कौन सी पोस्ट पे ज्वाइन करेंगे, ये सारा डिस्कशन करेंगे। क्या इसी महीने वैकेंसी आएगी, इसके बारे में भी आपको कंफर्म जानकारी देने वाले हैं। पहले हम बात कर लेते हैं एस एस महादेवा जी के द्वारा जारी किए गए दो नए नोटिफिकेशन के बारे में, उसके बाद आपको इस वैकेंसी से जुड़ी तमाम जानकारी देते हैं।
तो अभी हमने पहला नोटिफिकेशन ओपन किया है, डेट पे फोकस करेंगे तो तेईस चार दो हज़ार चौबीस यानी कि हाल ही का नोटिफिकेशन है, तेईस अप्रैल को आउट किया गया है। ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक यूनियन यानी ए आई जी डी एस यू की तरफ से, और यहाँ पे सेवा में डाक महानिदेशक डाक भवन दिल्ली। सब्जेक्ट पे यानी विषय पे फोकस करिएगा। वर्तमान में नियुक्त ग्रामीण डाक सेवक शाखा डाकपाल यानी जो अभी अभी जीडीएस के पदों पे ज्वाइन किए हैं, डाकपाल हो गया, सहायक शाखा डाकपाल यानी असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, और यहाँ पे ब्रांच पोस्ट मास्टर के बारे में बात करी गई है। और डाक सेवक को प्रथम दिए गए टी आर सी ए को पुनर्निर्धारित करने के संबंध में क्या बोला गया, इसको सुनिएगा थोड़ा सा। उपरोक्त विषय के संबंध में इस संघ के द्वारा लगातार निवेदन किया जा रहा है कि वर्तमान में नियुक्त ग्रामीण डाक सेवकों को प्रथम टी आर सी ए वो सैलरी होती है को वर्षों से पुनर्निर्धारित नहीं किया गया है, क्योंकि उनके स्थान पर पूर्व ग्रामीण डाक सेवक पदोन्नति, सेवानिवृत्ति इत्यादि हो चुका है। यानी इसको समझिएगा, यहाँ पे जो पूर्व ग्रामीण डाक सेवक पदोन्नति यानी कि पहले जो जीडीएस के पदों पे काम कर रहे थे वो प्रमोशन उनको दिया गया है, यानी उनकी पोस्ट को इंक्रीज किया गया है। कौन सी पोस्ट मिलती है आगे बताएंगे। सेवानिवृत्त इत्यादि हो चुका है या फिर उनकी कार्यकाल की समय अवधि पूरी हो चुकी है, जिन्हें द्वितीय टीआरसीए दिया जाता था, परंतु उनके स्थान पर नियुक्त पाए गए जीडीएस को चार घंटे का वेतन देकर पाँच घंटे से अधिक काम करवाया जा रहा है। यानी कि जो सेवानिवृत्त हो चुके हैं, यानी कि जिनका रिटायरमेंट हो चुका है या फिर जिनका पदोन्नति हो चुका है, प्रमोशन हो चुका है, उनकी जगह में जो नए जीडीएस वाले भर्ती हुए हैं उनको चार घंटे का वेतन दिया जाता है और काम उनसे पाँच घंटे या उससे भी अधिक करवाया जा रहा। वर्तमान में काम का बोझ भी बढ़ गया है, आपको पता होगा इलेक्शन है, यहाँ पे काम का बोझ बढ़ गया, फिर भी उनके स्थान पर काम कम टीआरसीए में नव नियुक्त ग्रामीण डाक सेवक द्वारा ईमानदारी से काम किया जा रहा। यानी कि जो नए जीडीएस के पोस्ट पर भर्ती हुए हैं वो कम टीआरसीए कम वेतन पर भी अच्छा काम कर रहे हैं। जीडीएस द्वारा स्थानीय प्रशासन से भी निवेदन किया गया है, स्थानीय प्रशासन भी ध्यान दे नहीं दे रहा है। यह समस्या पूरे देश में है, इस पर विचार कर निर्देशन करने की आवश्यकता है। अतः आपसे निवेदन है कि आप व्यक्तिगत रूप से ध्यान देते हुए इस समस्या के समाधान हेतु संबंधितों को आदेशित करें व कष्ट करें। यानी यहाँ पे टीआरसीए बढ़ाने की यानी वेतन वृद्धि की मांग की जा रही कि चार घंटे का काम होता है लेकिन पाँच घंटे से अधिक काम करवाते हैं और उसकी जगह टीआरसीए भी कम है। कुल मिला के वेतन वृद्धि को लेकर यह नोटिफिकेशन है। और जो एक दूसरा नोटिफिकेशन है वो भी तेईस चार दो हज़ार चौबीस को ही ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक यूनियन की तरफ से जारी किया गया था। इसके अंदर बोला गया था ग्रामीण डाक सेवकों के स्थानांतरण ऑनलाइन पोर्टल खोलने के संबंध में। स्थानांतरण यानी ट्रांसफ़र, ये उनके लिए इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आपने ये सोचा कि असम या फिर नॉर्थ साइड में जो है तो कम परसेंटेज पे सिलेक्शन होता है। आपने सोचा कि अभी हम यहाँ पे सिलेक्शन ले लेते हैं कम परसेंट पे और उसके बाद हम अपने होम टाउन पे आके ड्यूटी करेंगे, तो ऐसा अभी नहीं हो रहा है। ये जो स्थानांतरण ट्रांसफ़र का पोर्टल है इसको ऑन नहीं किया गया, उसके संबंध में लिखा गया, क्योंकि आगे अगर वैकेंसी आती है और मैं बताता हूँ कि इस जगह से भरें, इस जगह से कम परसेंट पे सिलेक्शन होगा, आपने भरा, आपका सिलेक्शन हुआ, लेकिन आपको घर आने का मौका नहीं मिला तो आपको समस्या होगी। उसके लिए ये नोटिस है। उपरोक्त विषयक सूच्य है कि इस वर्ष ग्रामीण डाक सेवकों के स्थानांतरण ऑनलाइन पोर्टल को अभी तक शुरू नहीं किया गया। इस संबंध में निदेशालय द्वारा सभी सर्किल मुखियाओं से उनके विचार मांगे गए। हमारे संगठन की ओर से निवेदन है कि अभी प्रस्तुत वर्ष में चार बार ऑनलाइन पोर्टल यानी स्थानांतरण जारी रखा जाए, जिससे कम वेतन भोगी ग्रामीण डाक सेवकों को सामाजिक आर्थिक सहायता मिल सके। यानी जो कम वेतन में काम कर रहे हैं वो अपने आसपास के एरिया में काम करें ताकि उनको ज़्यादा समस्या ना हो। अतः आपसे निवेदन है कि उक्त प्रक्रिया को जल्द शुरू करने का कष्ट करें। ये तो जीडीएस के महासचिव एस एस महादेवा जी के द्वारा जारी किए दो नोटिस हो गए। अब थोड़ा हम वैकेंसी पे भी नज़र डालते हैं। देखिए, एक नोटिफिकेशन आया था, आपको पता है, और उसके बारे में हमने आपको जानकारी भी सही समय में दिया था। अगर अभी तक आप लोगों ने उसको डाउनलोड किया नहीं है, देखा नहीं है, कैलेंडर कहते हैं उसको, ईयरली कैलेंडर, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग जाके उसको चेक कर सकते हैं। अभी हम बात कर रहे हैं कि उस कैलेंडर के अंदर जिन वैकेंसियों का जिक्र किया गया है वो कौन सी वैकेंसी है। देखिए, हालांकि उसमें ऐसा साफ-साफ नहीं बोला गया है कि फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भी जीडीएस की वैकेंसी अभी आएंगी, लेकिन चुनाव की वजह से वैकेंसी रुकी है। आपको पता है कि जनवरी महीने से ही प्रोसेस शुरू हो गया था शेड्यूल फर्स्ट का। कहीं हमको देखने को मिल रहा था कि भर्तियों का डाटा मांगा जा रहा, कहीं हमको देखने को मिल रहा था कि भर्तियों में कुछ बदलाव किए जाएंगे, उससे रिलेटेड सजेशन मांगे गए थे, फीडबैक मांगे गए थे, कहीं पे उनको डाटा वगैरह मिल चुका था, इसीलिए वैकेंसी जो है तो अब आएगी, जून में ही आएगी। आपको बिल्कुल भी फिक्र नहीं करना है। चार जून को इलेक्शन के रिजल्ट आएंगे, उसके बाद आपको किसी भी दिन खुशखबरी मिल सकती है। फिलहाल हम बात करते हैं यहाँ पर कि जो जीडीएस के पदों पर ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं और आगे चल के कौन-कौन सी पोस्ट पे काम कर सकते हैं और उनकी डेट क्या होने वाली है। देखिए, जो अभी जीडीएस के पोस्ट पे काम कर रहे हैं, एमटीएस की पोस्ट पे काम कर रहे हैं या पोस्टमैन की पोस्ट पे काम कर रहे हैं, अगर उनको पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट के पदों पर आवेदन करना है या प्रमोशन चाहिए तो उसके लिए मॉडल नोटिफिकेशन सात जून को आएगा, सर्कल वाइज नोटिफिकेशन बारह जून को आएगा और बारह जून से ही आवेदन शुरू होंगे, जिसकी क्लोजिंग डेट तीन जुलाई को होगी और डेट यहाँ पे एग्जाम की इक्कीस जुलाई दो हज़ार चौबीस की है। जो एमटीएस के पदों पर काम कर रहे हैं, अगर उनको पोस्टमैन या मेल गार्ड के पदों पर आवेदन करना है, प्रमोशन चाहिए, उसके लिए मॉडल नोटिफिकेशन अगले महीने जून के दस जुलाई को आएगा, सर्किल वाइज नोटिफिकेशन पंद्रह जुलाई को आएगा और आवेदन भी शुरू हो जाएंगे। क्लोजिंग डेट है छह अगस्त की और एग्जाम इनका पच्चीस अगस्त को होना है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट जो खाली जीडीएस के पदों पर सिलेक्शन पाए हुए कैंडिडेट हैं, अगर वो पोस्टमैन, मेल गार्ड और एमटीएस के पदों पर प्रमोशन चाहते हैं, उसके लिए मॉडल नोटिफिकेशन 10 जुलाई को ही आ जाएगा। 15 जुलाई से इसके लिए भी आवेदन शुरू हो जाएंगे। 6 अगस्त तक आवेदन चलेंगे और 25 अगस्त 2024 को उनकी एग्ज़ाम डेट रहेगी। इसके बाद इंस्पेक्टर पोस्ट के एग्ज़ाम होंगे, खुली भर्ती होगी। मॉडल नोटिफिकेशन 24 जुलाई को आ जाएगा, आवेदन भी शुरू हो जाएंगे, जिसके लिए 16 अगस्त 2024 तक आवेदन चलेंगे और दो डेट है 21 और 22 सितंबर 2024 की, जो कि एग्जामिनेशन की डेट होने वाली है। इसके अलावा पोस्टल सर्विस ग्रुप बी का भी नोटिफिकेशन इसी साल आएगा, जिसका नोटिफिकेशन 2 सितंबर को आएगा। 25 सितंबर तक आवेदन चलेंगे और डेट ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे 27 अक्टूबर 2024 की रहेगी। तो ये वो नोटिफिकेशंस हैं, ये वो वैकेंसी हैं जो कि ऑलरेडी प्रमोशन के लिए आती हैं। इसमें फ्रेशर कैंडिडेट ना के बराबर आवेदन करेंगे क्योंकि इसमें उनको मौका नहीं दिया जाता। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए जो जीडीएस की वैकेंसी है वो जून के महीने में आनी ही आनी है, क्योंकि इलेक्शन हो जाएगा, कोई काम बचेगा नहीं और पोस्टें बहुत सारी खाली हैं। और जब ये सारी की सारी पोस्ट प्रमोशन में भर दी जाएंगी तो जीडीएस की पोस्टें पूरी तरीके से खाली हो जाएंगी। उनको भरने के लिए उनको वैकेंसियाँ लेकर आनी ही पड़ेंगी, ताकि जैसे ही ये प्रमोशन वाले लोग निकल जाते हैं और जीडीएस की पोस्टें खाली होती हैं तो नए लोगों को भर्ती करके जीडीएस की पोस्ट के अंदर उनको ज्वाइनिंग दे दी जाए। जिन्होंने भी वीडियो आखिरी तक देखा है उनको हमारी बातें समझ में आई होंगी, वो हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, वो कमेंट कर सकते हैं, वो लाइक कर सकते हैं वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।